लॉकूर एनको के चौते एपसोर के स्टार्टिंग में लूसी बेड़ पर लेटी वी होती है जब उसे होसा आता है तो वहाँ पर लॉकूर या जॉर्ज नहीं होते हैं भी लॉसी किचन में जाती है जहां उसे एक नोट मिलता है जिसमें लिखा होता है कि वो लोग स्पुरिट हटिंग के लिए गए होते हैं। लुसी को बेस्मेंट का दरवाजा खुला हुआ मिलता है जिसे देख वो डर जाती है तब ही लॉकूट और जॉर जा जाते हैं जो एक हंटिंग मिसिन पर गए थे और किप्स की टीम के साथ काम किया था उसी बात को लेकर लॉकूट गुसे में होता है लुसी को देख लॉकू लुसी को बेस्मेंट की घटना के बाद काफी सस्पीसियत दिखाया जाता है क्लाइंट तो बिजनेस पार्टनर होते हैं सेवेस्टेन सॉंडर और पैमेला जॉपलेन जो की स्वीडरिन एक्सक्यूशन से होते हैं मतलब वे कबर खोदने वाले कर्मचारी होते हैं वे बतात हैं वहां बड़े और नामे वेक्तियों की डेट बोडी इसको दफन किया जाता था और मेंसे एक आत्मा है टाइप टू की जो की पुरानी और एतिहासी गया पर हमें यह नहीं परता कि उसकी खबर कौन सी है उसका किसी लिस्ट में नाम भी नहीं है वो कभी पावरफुल है कोई को डीप्लेक सारे खर्च उठाती है इसलिए ये काम आप लोगों को नाइट में करना होगा ताकि हमारा दावा साही साबित हो लॉकूट को ये काम काफी इंटरेस्टिंग लगता है इसलिए हां कर देता है इन बातों के भी शूसी को दिखाया जाता है कि उसके जूतो में किसी प्रकार की तीन कीले घुसी हुई है कबरिस्तान के अंदर एंटर होने से पहले उन्हें गोस्ट कर्ड के लोगों की भीड मिलती है जो उन्हें रोकने की कोशिश करती है क्योंकि उनका मानना होता है कि भूतों से लड़ने के बज़ा उनका स्वागत करना चाहिए इन्हें सोर सराबा पसंद है ये गुसेल और मोठी चम्री के होते हैं। कबरिस्तान के अंदर आते हैं उन्हें लोगों का जमाड़ा मिलता है जो कि वहां के हाई सिक्योर्टी होती है। सबसे पहले कबर खुदने वाले के बारें बताता है जो कि ओनेस्ट होते हैं। फिर नाइट वाच के बारें बताता है जो कमपरेसों में अपनी लाइफ रिस्क लेकर काम करते हैं। फिर हाईगेश सेंसिटिव के बारें बताता है कि वो भी लिस्नर होते हैं पतलवार नहीं उठाते हैं। वहाँ के सभी सिक्योर्टी मेंबर्स काम करने से बना करते हैं क्योंकि उनका कहना था है कि वह जीता जाकता सुसाइट प्लेस है और जब तक वह कब सेफ नहीं हो जाती हम तब तक वहाँ काम नहीं करेंगे सौंडर बताता है कि इसलिए हमने एजेंट्स को बुलाया है लोगफूर उनकी बातों को सो नहीं यकीन दिलाता है कि आपकी सुरच्चा ही हमारा एकमत मकसत हैं हम पिट्स यार रोटकल की तरह ही अच्छी एजेंट्स हैं हम अपना काम चुप चाप करते हैं ना कि इसलिए कि हमारा नाम पेपर में आया हमारी तारीफ हो आप लोग इस कबरिस्तान को अच्छे से जानते इसलिए जैसा आप बताएंगे वैसे ही हम काम करेंगे पिस सौंडर लोगफूर से कॉंटेक्ट पर साइन करवाता है लोगफूर पूसता है कि आखिर वहां हुआ क्या था तो सौंडर बताता है क्रेव डिगर ने गलत वक्त पर काम किया और सूरज डूबने के वक्त उनके सामने ताबूत था पर वो खुला नहीं था उसे खुलने का कम तुम्हारा और ये काम बीना किसी मदद के करनी होगी जब तक वो जगफ सेफ न हो जाए लोगफूर ये सुन गुशाता है क्योंकि सौंडर ने पहले कहा था कि तुम लोगों को हातरे के की मदद मिलेगी फितीनो उस कबर के पास जाते है ये बहुत साल पहले किया गयता पर अभी तक सड़ा नहीं है इदर लूसी को अचनक से चक्कराने लगते है उसकी तबित खराब होने लगती है फ्लैश बैक में दिखा जाता है कि वही जारवाल अभूद उसे आवास दे रहा है जोर्ज ताबूद को देखकर बताता है कि लोहे की बनी है इसलिए फॉरण घेरे से बहार आ जाता है लॉकवड कहता है कि इसे तब प्रॉब्लम सुरू होने के काफी समय पहले दफनाए गया था ऐसा कहा है जिसे दफनाने की जुरत पड़ी और उन्हें दफनाने का तरीका कैसे बता आगे कहता है कि ताबूद में छेद है हमें उसे खुल का सोर्च को सील करना होगा लॉसी को मक्यों की आवास सुनाई देती है तो जॉर्ज को चकर आते हैं लॉकोड और जॉर्ज दोने ताबुत को खोलने जाते हैं पर लुसी की हालत और बिगरने लगती है। उसके हाथ में तलवार उठाने से चोट लग जाती है। लुसी को कंट्यूनी मर्क्यों के भिन मनाने की आवास सुनाई देती है। जिससे उसका सिर घूमने लगता है। जैसे ही ताबुत खलता है उसमें से एक चक्कर जैसा घूमता है। जॉर्ज उसके वश में आने ही वाला होता है कि तब लुकोड उसे पीछे घसीट लेता है। और लुसी उसके उपर चेन की चांदर फेक देती है। कवरिस्तान के सेक्योर्टी मेंबर्स भी आ जाते हैं पर तब तक सिचुएशन कंट्रोल हो चुकी होती है। जॉर्ज कहता है कि आके उसके इंदर काली जैसी चीज थी क्या। ऐसा लग रहा था मानो हो मुझे रेख रही है। सिर में गोली भी मारी गई थी। तो लॉकोट कहता है कि हमें उससे मतलब नहीं हमने अपना काम कर दिया। तब ही सॉंडर आकर उनकी तारीफ करता है। और लॉकोट को उसका प्रेमेंट देता है। मेंसर जॉप्रिन आकर डीटेल समागती है ताकि बोडी की पहचान हो सके। जॉर्ज उन्हें डीटेल देने उस कबर के पास लेके जाता है। इधर लूसी एक कबर पर बनी खोपडी को देखती है। जिससे देख उसे याद आता है कि जार में बन खोपडी ने उससे बात करने की कोशिश की उसका नाम लिया। अचानक से जॉर्ज का पैर फिसल जाता है और चादर बोडी के उपर से हट जाती है। चारो तरफ तेज हमाय चलने लगती हैं उसे एक बहुत भयानक भूत निकलता है। लूसी फॉर्ण उस भूत पर तलवा फेक देती है और जॉर्ज उसे चादर से ढग देता है। सिचेशन फिर से कंट्रोल में हो जाती है। लूसी वहां से निकल पॉर्ण घर को आती है और जारके नौप को थोड़ा ओपन करती है। खुपड़ी फिर से लूसी का नाम लेता है और कहता है कि तुम मुझे सुन सकती हो। मैं बहुत अकेला हूँ। लूसी को यकीन नहीं होता है कि वो टाइप त्री भूट से बात कर रही है। जो कि बहुत खतरनाक होते हैं तो खुपड़ी कहता है कि मैं नहीं वो लड़का खतरनाक है। उसके बहुत से सीग्रेट है। यहां लॉक्वूट के बारे में कह रहा होता है। कि तभी कुबडी फुस्ती की कहा गई थी तुम तो लुसी कहती है की काम कर रही थी कबरिस्तान में तो कुबडी कहती है किस कबरिस्तान में गई थी तुम किसी ताकत के पास थी और अब मौत आ रही है लुसी इसमें परिशान हो जाती है और जुल जुलाते हुए जारकनों फिर से बंद कर देती है लॉकुड और जॉर्ज भी घर आ जाते हैं जॉर्ज उस कबर के आयने पर बने शिरान के बारे में सर्च करता है और लॉकुड उसे ऐसा करने से मना करता है क्योंकि वो काम खत्म हो गया है फिर जॉर्ज को उसकी लापरवाही के लिए डाता है कि तुमने अपना ध्यान बढ़क ने दिया अगर लॉसी नहोती तो तुम जिन्दा ना बच पाते तो जॉर्ज कहता है कि लॉसी भी तो एक जॉब के दाना भागी थी तो मुसे तो कुछ नहीं कहते दोनों पहस करी रहे होते कि बीच में लॉसी उस खुबड़ी को लाकर कहती कि यह मुसे बात कर रहा था उसने कल मेरा नाम लिया था इसलिए मैं बहुस हो गए थी दोनों को लॉसी की बातों पर यकिन नहीं होता तो लॉसी कहती है कि मरीसा फिट्स के साथ भी यहीं होता और यहीं मेरे साथ हो रहा है इसका मतलब मैं बहुत जादा ताकतवर हूँ जोई उसकी बातों को अंसुनी कर वहां से चला जाता है तो लॉसी लॉकूट से कहती है कि तुमारे बंद कमरे के दरवाजी के बारे में भी इसने बताया जहां कई राज छिपे हैं यह सुन लॉकूट गुस्ता हो जाता है और कहता है कि तुम मरीसा फिट नहीं हो और जिस राज की बात कर रही हो उसे तुम समझ नहीं सकती आज के बाद अगर दुबारा उस कमरे का जिकर किया तो तुमारा यहां आकरी दिन होगा दूसी अपनी उल्जन को दूर करने के लिए मरीसा फिट का इंटर्वी वीडियो देखती है जहां वो बताती है कि हमने भूतोक उनके बरता और पावर के अकॉर्डिंग क्लासिफाई किया सबसे कमजोर विजिटर टाइप वन और उसे स्ट्रॉंग टाइप टू इंट्यूविवर उसे टाइप थरी के बारे में पूस्थ दिये तो मरीसा कहती है कि लोग इतनी जल्दी बिलीव नहीं करते जब तक वो ढरावना ना हो टाइप टीरी इंसानी दुनिया से जाने के लिए बिल्कुल तयार नहीं होता है उनमें अनोखी ताकत और समझ होती है वो अकेले अंधेरे साहे में हमारे जैसे महसूस कर सकती है जब तो किसी जिंदारू से बात न कर ले लॉकूट अपने बिहवेर के लिए लूसी से मावी मांगता है और हाथ की चोट पर मरम पट्टी करता है और बताता है कि जब मैं 6 साल का था तो मैं अनात हो गया था उस कमरे के अंदर मेरा अतीर है जिसके बारे मुझे बात करना पसंद ने अब मुझे तुमारे बातों पर यकीन है ये सुन लूसी फूस हो जाती है दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते होते हैं अपनी एमोशन को कंट्रोल कर लेते हैं लूसी बताती है कि खुपड़ी मेरी ताकत को महसूस कर सकता है और मौत की भविस्वारी कर रहा था ये बात जब दोनों जॉर्ज को बताने आते हैं तो वो रूम में नहीं मिलता और एक आगज़ पर लिखा होता है The Truth Lies Beyond लूसी तो जॉर्ज उसी कभिस्तान के क्राइम सीन पर आता है जहां उसी एक छड़ी मिलती है तभी वहाँ इस्पेक्टर बांस आ जाता है और कहता है कि मेरा काइम सीन है और आइना चोरी हो गया है इसकी कुदाई तुमने की थी ना तो तुम्हें कुछ अलग दिखाई दिया था तो लूसी कहता है नहीं पर कर तुम्हें किसी पर शक है तो इस्पेक्टर कहता है कि अभी तो नहीं पर जिसने भी चुरा है उसने 12 साल की एक बच्चे को मार डाला जोर्ज कहता है कि तो फिर हमें क्यों नहीं बता है इस्पेक्टर बताता है कि अभी तुम्हारा केस नहीं इसे हमने फिट्स एजनसी के किप्स टीम को दे दिया गया है तभी लॉकूर्ड और लूसी भी आ जाते हैं किप्स बताता है कि हम इसकी पहली रिपोर्ट बना चुके हैं उसका साथी बॉबी कहता है कि फिट्स डाटाबेस के अकॉर्डिंग 1886 में किल बन में मजदूरों की बहुत बुरी लड़ाई वे थी और ये आदमी उस सराब खाने का मालिक ता तो हो सकता है कि उन मजदूरों ने इसे मार कई इस थाबुत में बंद कर दिया हो और आइना उस्प्रक्ति की खास चीज होगी इसलिए वो सोर्स बन गए जो उसके स्टोरी को सुन हसने लगता है और येल स्टोरी बताता है कि ये बात सही है कि ये घटना 100 साल पुरानी है और आइना आपका कुछ लिखा है जो कि फिनिशन भासा में लिखा है जिसे विक्टोरियन वक्त के जादू टोना वाले यूज करते थे जिसका मतला था सत असलियत से परे है ये मौत कोई दुरगटना नहीं थी ये एक अमी जादू टोना करने वाला आदमी था जो अपने कत्व वक्त से आगे था और उसकी पास एक खास आईना था जिसकी कीमत ब्लैक मार्केट में बहुत जाणा थी आगे बताता है कि ये कब्रिस्तान एड्वेंट बैकर स्टाफ के परिवार का हुआ करता था लोहे के ताबूद और कांच पे लिखा शब्द उसी के तरफ इशारा कर रहे हैं ये सब भूद से संबन देता है अपनी बात को साबित करने के लिए जोड़ शड़ी पे बना निशान दिखाता है जो कि बिकर स्टाफ के परिवार का होता है इसका मतलब कि ये एक खतरनाख विक्टोरियन डॉक्टर है जो कि जादो टोना करता था दोनों टीम इस केस को लेने के लिए लड़ने लगती है तो इस परक्तर दोनों टीमों को एक साथ केस पर काम करने के लिए देता है दोनों बिना किसी प्रॉब्लम के साथ काम करने को मजूर हो जाते है लॉक्टर अपनी टीम के साथ बाहर आता है तो जॉर्ज कहता है कि मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे वो आइना दप प्रॉब्लम को सॉल्ट करने का जरीया हो इसलिए हमें उसे ढूनना ही होगा तब ही पीजे से किप्स कहता है कि तुमने हमारा केस चुरा लिया जिसे सुलजाने के लायक भी नहीं हो तो लॉकूर कहता है कि तुमने पता है कि हमसे बहतर और कोई नहीं कर सकता ये मुकाबला आइना ढूनने का है तो शर्ट लगाता है कि जो हारेगा वो जीतने वाले को बदाई देगा और इस कबर को अकवार में छबवाएगा कि पसको ये चैलेंज पसंद नहीं आता और अपनी शर्ट अक्तिवे कहता है कि हम दोनों में जो हारेगा वो इस काम को हमेशा के लिए छोड़ देगा राकूर गहरी सांस लेकर हसते हुए चैलेंज को एकसेप्ट कर लेता यहां से चौथा एपसोट कतम होता है